चलिए बनाते हैं no rice no fermentation low calorie gluten free masoor dal dosa. और सिंगल dosa में हमें ओनली 71 कैलोरीज मिलती हैं, साथ में 3.4 ग्राम्स का प्रोटीन मिलता है। नॉर्मल रेगुलर राइस dosa के कंपैरिजन में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है फ्रेंड्स, सो इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ जिन्हें भी पीसीओडी की इशू है, थायराइड की इशू है, डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है या हाई कोलेस्ट्रॉल की इशू है, तो भी फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को चाहे तो breakfast के टाइम पे या डिनर के टाइम पे अपने डाइट में ईजिली ऐड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैंने आधा कप भरकर अक्खा मसूर लिया हुआ है। इसे अच्छे से दो से लेकर तीन बार वॉश करके सफिशेंट पानी ऐड करके मैंने overnight इसे सोक होने के लिए रखा था। अगर आप overnight भी नहीं रखना चाहते तो कम से कम चार घंटे तक तो सोक होने के लिए रखना है। Next morning मैंने यहाँ पे one fourth cup rolled oats लिया है। साथ में मैं इसमें एक छोटे साइज़ का Carrot को कट कर ली थी, ये ऐड की हूँ और मैंने थोड़ी लाल मिर्ची ऐड की हैं। पानी ऐड करके इसे तीस मिनट तक सोख होने के लिए रहने देना है। इसके बाद सारे Ingredients को हमें मिक्सर जार में ऐड कर देना है। साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको हमको इस तरीके से पीस लेना है। Dosa के बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमारे masoor dal dosa का जो बैटर है ये बनकर रेडी है। तवे में थोड़ा सा तेल ऐड करके आप ग्रीस कर लीजिएगा और जैसे नॉर्मल dosa को हम स्प्रेड करते हैं ठीक इसी प्रकार से इसे तवे पे फैलाना है और दोनों साइड अच्छे से कुक कर लेना है। हमारा super healthy tasty masoor dal dosa बनकर रेडी है। सिंगल dosa में हमें नियरली 71 कैलोरीज मिलती हैं, प्रोटीन 3.4 ग्राम्स है, कार्बोहाइड्रेट 8.9 ग्राम्स है, फैट 2.2 ग्राम्स मिल रहा है और फाइबर 2.9 ग्राम्स मिल रहा है। मैंने breakfast में तीन dosa लिया था, उसमें पेट अच्छे से भर गया है, लेकिन अगर आप चार dosa लेना चाहते हैं तो भी आप ले सकते हैं फ्रेंड्स। चार dosa लेने के बावजूद भी इसमें नियरली 284 कैलोरीज़ के आसपास ही मिलेगा। और इवन अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं ना तो आप उन्हें भी इस रेसिपी को ज़रूर दीजिएगा, उनके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। राइस dosa के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा फूड है ये, तो आप सब इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और जब भी ट्राई करेंगे अपने फीडबैक्स मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you, thank you so much.